भाई ऐसा कोई जॉनरा बचा है जिसमें मलयालम सिनेमा ने रिसेंटली अच्छी फिल्में नहीं बनाई है? सर्वाइवल ड्रामा हो गया, रोम कॉम हो गया, मसाला एंटरटेनमेंट भी हो गया, और अभी रिसेंटली एक पीरियड एडवेंचर फिल्म भी आई। और आज जो मैंने फिल्म देखी है ना भाई, उससे मेरा दिमाग घूम गया है। मतलब मैं ये सोच रहा हूँ कि 2024 में मलयालम सिनेमा और कितना सरप्राइज करने वाला है। इस फिल्म की कहानी शुरू होती है अपर्णा और अजय चंद्रन के शादी से। शादी के बाद अपर्णा जो है वो अजय के घर पे सेटल होना शुरू करती है। उस टाइम पे अजय के जो पिताजी है उनकी कुछ हरकतें अपर्णा को काफी वियर्ड फील होती है। अब उन हरकतों के लिए अजय अपर्णा को जस्टिफिकेशन देता है, लेकिन वो जस्टिफिकेशन उतना काफी नहीं होता। तो अपर्णा क्या करती है, अपर्णा अपने तरीके से एक इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है। अब उस इन्वेस्टिगेशन के बाद अपर्णा के सामने जो भी चीजें रिवील होती है उन चीजों ने अपर्णा के साथ साथ मेरे भी दिमाग की माँ बहन एक कर दी। देखो ये फिल्म दो घंटे की है, लेकिन आप फिल्म से ना ऐसा कोई फास्ट पेस एक्सपेक्ट मत करना। इस फिल्म ने ना बहुत ही आराम से मुझे अपने आप में इन्वॉल्व करना शुरू किया। फर्स्ट हाफ तक तो मुझे लगा था यार ये फिल्म ना एक नॉर्मल थ्रिलर है, लेकिन सेकेंड हाफ में इस फिल्म ने मुझे सरप्राइज किया। स्पेशली फिल्म का जो आखिरी आधा घंटा है वो देखने के बाद I was like ये क्या देख लिया मैंने। भाई इस फिल्म ने ना लिटरली मेरे दिमाग के साथ खेला है। मतलब फिल्म देखते टाइम मुझे ऐसा लग रहा था कि अब मैं जो गेस करूंगा ना वही प्लॉट रिवील आएगा, लेकिन वहां भी कट गया यार मेरा। फिल्म पूरी तरह से रियल लोकेशन पे शूट की गई है, तो फिल्म में जो भी फॉरेस्ट वाले लोकेशन है उनको सिनेमाटोग्राफर ने जिस तरीके से कैप्चर किया है वो एक बड़ी स्क्रीन पे देखना काफी आई प्लीजिंग एक्सपीरियंस है। इस फिल्म की जो लीड हीरोइन है, मैंने उसको इसके पहले फाफा की किसी पुरानी फिल्म में देखा था and she is so good in this film. Asif Ali की ये पहली फिल्म है जो मैंने देखी और आखिरी ट्वेंटी मिनट्स में उन्होंने जो काम किया है टेरिफिक। अब देखो मैंने अच्छा खासा इंटरनेशनल कंटेंट कंज्यूम किया है, तो ये फिल्म देखते टाइम ना मुझे ऐसा लगा कि हॉलीवुड की कुछ फिल्में हैं जिनके बीट्स एंड पीसेस इस फिल्म की कहानी में मुझे दिखे, लेकिन इस फिल्म का जो स्क्रीन प्ले है और इस डायरेक्टर का इस कहानी को प्रेजेंट करने का जो तरीका है उसकी वजह से ये फिल्म मुझे काफी यूनिक और फ्रेश लगी। फिल्म के जो आखिरी ट्वेंटी मिनट्स है जहाँ पे सारी चीजें रिवील होती है, उस टाइम पे जो बैकग्राउंड स्कोर है वो मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर आपने क्रिस्टोफर नोलन की फिल्में देखी है तो उनमें जो सिम्फनी ऑर्केस्ट्रा का यूज होता है ना, वैसा कुछ म्यूजिक इस फिल्म में है आखिरी ट्वेंटी मिनट्स के लिए, एंड ट्रस्ट मी वो म्यूजिक उस बीस मिनट को अलग लेवल पे लेके जाता है। देखो as a non Malayali audience मैंने अभी तक जितनी भी मलयालम फिल्में देखी है रिसेंटली भी और पहले भी, तो उनकी वजह से ना मेरे दिल में एक ट्रस्ट फैक्टर बन चुका है कि भाई मलयालम फिल्म है तो एटलीस्ट डिसेंट तो रहेगी। एंड फॉर्चुनेटली मैं जो उम्मीद लेके जाता हूँ ये फिल्म देखने, उससे ज्यादा ही इन फिल्मों ने हमेशा डिलीवर किया है। ओवरऑल समअप करने जाए तो Kishkindha Kaandam एक परफेक्ट साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म है जो अपने हर एक एस्पेक्ट में एक्सेल करती है। एंड अगेन ये फिल्म एक बेंचमार्क सेट करती है कि एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म कैसी होनी चाहिए। एनीवे दोस्तों, ये था मेरा स्पॉइलर फ्री ओपिनियन इस फिल्म के बारे में। अगर आपने ये फिल्म देखी है या फिर इस फिल्म से रिलेटेड कोई भी नया फैक्ट हो तो प्लीज कमेंट करके बता देना। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो एक लाइक और ये चैनल एक सब्सक्राइब डिजर्व करता है तो प्लीज do the honour. हम अगले वीडियो में मिलते हैं।